नरेंद्र मोदी थोड़ी ही देर में तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। इसके लिए शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया है। इस आयोजन में कांग्रेस के बॉस मल्लिकार्जुन खड़गे की जाने की खबर है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने नीट परीक्षा को लेकर जारी विवाद पर अपनी बात कही है। देश की सबसे बड़ी मेडिकल प्रवेश परीक्षा में धांधली का आरोप लगाते हुए राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। राहुल ने सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी ने अभी शपथ भी नहीं ली है और नीट परीक्षा में हुई धांधली ने 24 लाख से अधिक स्टूडेंट्स और उनके परिवारों को तोड़ दिया है। एक ही एग्जाम सेंटर से छह छात्र मैक्सिमम मार्क्स के साथ टॉप कर जाते हैं। कितनों को ऐसे मार्क्स मिलते हैं जो टेक्निकली संभव ही नहीं है, लेकिन सरकार लगातार पेपर लीक की संभावना को नकार रही है। राहुल गांधी ने कहा कि यह शिक्षा माफिया और सरकारी तंत्र की मिली भगत है। उन्होंने कहा कि सरकारी तंत्र की साजिश से निपटने के लिए कांग्रेस ने एक रोबस्ट प्लान बनाया था। हमने अपने मैनिफेस्टो में कानून बनाकर छात्रों को पेपर लीक से मुक्ति दिलाने का संकल्प लिया था। आज मैं सभी स्टूडेंट्स को विश्वास दिलाता हूं कि मैं संसद में आपकी आवाज़ बनकर आपके भविष्य से जुड़े मुद्दों को मजबूती से उठाऊंगा। युवाओं ने इंडिया पर भरोसा जताया है, इंडिया उनकी आवाज़ को दबने नहीं देगा। राहुल गांधी ने एक्स पर लिखे पोस्ट पर ही अंबेडकर नगर लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी लालजी वर्मा ने भी बीजेपी को घेरा। लालजी वर्मा ने लिखा, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार, दोनों सरकारें पेपर लीक पर लगाम नहीं लगा पा रही हैं। इंडिया गठबंधन युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं करेगा। हालांकि इस मसले पर विपक्ष हमलावर है।
छात्र के मुद्दे हम इसलिए उठा रहे हैं कि पार्टी ने हमको एनएसयूआई का प्रभार दिया है, जो हमारा स्टूडेंट विंग है उसका, और पेपर लीक के सवाल को हमारी पार्टी ने बहुत गंभीरता से उठाया है। आपने देखा होगा जो हम लोग न्याय पत्र जारी किए थे उसमें हमने भर्ती विधान की बात की थी और यही जो इशू आपने उठाया कि सालों से जो प्रश्न पत्र लीक हो रहे हैं उसको एड्रेस करने के लिए हमने कहा कि एक कड़ा कानून होना चाहिए, एग्जाम समय पे होना चाहिए और जितनी भी वैकेंसियां हैं उसको तुरंत भरा जाना चाहिए। ये भर्ती विधान में हम लोग प्रमुखता से लेकर के आए थे। आज का सबसे ज्वलंत मुद्दा ये है कि आप लोगों ने भी देखा होगा, नीट का रिजल्ट आने के बाद देश भर में कई विद्यार्थियों की आत्महत्या की खबरें आई। ये हमारे लिए बहुत दुख की बात है और आप सब जानते हैं इस देश में एक घंटे में दो जवान जो है आत्महत्या कर रहे हैं। सरकार को इस बात को गंभीरता से लेना चाहिए। सिर्फ चुनाव से पहले परीक्षा पर चर्चा करने से नहीं होगा। चुनाव के बाद जब सरकार बनती है तो परीक्षा को लेकर के जो गड़बड़ियां देश में हो रही है उसको इमीडिएटली एड्रेस करना चाहिए। नीट का जहां तक सवाल है, इसमें तीन मुद्दे जो हैं प्रमुखता से निकल करके सामने आए हैं। पहला, बड़े पैमाने पे जो है धांधली हुई है, कई जगह पे जो है प्रश्न पत्र लीक होने का आरोप भी हुआ है, जैसे पटना में कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं। और तीसरा, अजीबो गरीब परिणाम आए हैं, जैसे सड़सठ लोग जो हैं उनका रैंक वन है, एक ही सेंटर के जो कई लोग जिनका सीरियल नंबर एक है और लगातार एक रो में बैठे हुए हैं उनका रैंक वन आया है। तो उसको लेकर के इस देश के विद्यार्थियों का एक कंसर्न है। सरकार जो है तुरंत इसको एड्रेस करे और कांग्रेस पार्टी ने, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मांग किया है कि सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में नीट को लेकर के जो है एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए।